Hello everyone, welcome back to Jazzy's kitchen. आज हम बनाने वाले हैं आपके लिए एक और बेहतरीन रेसिपी। जी हाँ, आज हम बनाएंगे बिल्कुल Restaurant Style में Dal Makhani. तो आपने देखा ही होगा रेस्टोरेंट में जो Dal Makhani खाते हैं ना, उसका टेस्ट कुछ अलग सा ही होता है, बिल्कुल गाढ़ा Creamy सा। तो आज हम बिल्कुल वैसे ही बनाएंगे, बिल्कुल हलवाई के स्टाइल में Dal Makhani. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो Dal Makhani बनाने के लिए हमने यहाँ पर ले ली है एक कप उड़द की दाल। ये खड़े उड़द की दाल है। इसको ना हमें बहुत ही अच्छे से वॉश करके सोक करना है ओवरनाइट या फिर पाँच से छः घंटे के लिए। इस दाल के ऊपर बहुत ही ज़्यादा डस्ट होती है, बहुत ही पॉलिश की हुई दाल होती है, तो हमें इसे वॉश करना है। तो चलिए देखिए, हमने इसे सोक करके रखा था ओवरनाइट। इस दाल को अच्छे से वॉश करके दो से तीन बार हमने इसे सोक किया था। आप दोनों दालों में डिफरेंस देख सकते हैं, कितना पॉलिश, कितना गंद होता है इस दाल के ऊपर। तो हमें इसे बहुत अच्छे से वॉश करना होता है, बहुत अच्छे से सोक करना होता है। तो हमने यहाँ एक कप दाल सोक की थी, इसके साथ ही साथ हमने यहाँ आधा कप राजमा को भी सोक किया था। तो राजमा को हम कर देते हैं साइड में। और इस दाल को अब हमें क्या करना है कि इस दाल को हमें अच्छे से दोनों हाथों से रब करना है। अच्छे से रब करके हमें इसे धोना है ताकि इसके ऊपर जितनी भी डस्ट है, जो भी गंदगी है, वो इस पर अच्छे से निकल जाए। तो आप देख सकते हो कि जो इस दाल का पानी भी है ना, वो कितना गंदा है। ऑलरेडी वॉश की हुई दाल है, फिर भी इस पर गंदा पानी इसमें दिख रहा है। तो हमें अच्छे से इसे दो से तीन पानी अच्छे से रगड़ के धोना है और इसे स्ट्रेन कर लेना है। तो चलिए मैं इसे अच्छे से दो से तीन बार अच्छे से पानी से धो के इसे स्ट्रेन कर लेती हूँ। तो देखिए, हमने दाल को अच्छे से धो के इसे स्ट्रेन कर लिया है। तो अब हमें इसे बनाना है, पकाना है। तो इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट होता है ना, ये जो दाल का वाइट स्टार्च दिख रहा है, ये बहुत अच्छे से पक जाना चाहिए, बहुत अच्छे से गलना चाहिए। तो हम Restaurant Style दाल बना रहे हैं तो ऑलरेडी थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ेगी। तो घर पे नॉर्मली जो हम बनाते हैं ना Dal Makhani और राजमा जो घर पे हम बनाते हैं, वो कभी भी Restaurant Style नहीं होती है, क्योंकि रेस्टोरेंट में इस दाल को हमेशा काढ़ काढ़ के बनाई जाती है, बहुत काढ़ के खुले में बनाते हैं इसे, बिल्कुल भी मतलब विसल दे के नहीं बनाते हैं। बट फिर भी हम इस दाल को दो विसल दिलाएंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर रख के, ज़्यादा नहीं, हम इसे सिर्फ दो विसल दिलाएंगे। तो चलिए हम कुकर, हमने यहाँ पे ले लिया है एक कुकर, उसमें हम डालेंगे सबसे पहले एक तेज पत्ता और एक मोटी इलायची, जिससे कि इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर इस दाल में आ जाएगा। तो अब हम इसमें डाल देते हैं हमारी दाल, जो हमने एक कप दाल यहाँ पर ओवरनाइट सोक करके रखी थी और उसे अच्छे से वॉश कर लिया था। तो हमने यहाँ पे डाल दी है दाल, और इसके साथ ही साथ हमने जो सोक किए हुए राजमा रखे थे वो भी हम इसमें डाल देंगे।
तो चलिए हमने इसमें राजमा भी डाल दिए हैं। अब हम इसमें डालेंगे चार कप पानी, क्योंकि दाल हमारी एक कप थी तो उस हिसाब से हम इसमें चार कप पानी डालेंगे। जिस कप से हमने दाल को नापा था उसी कप से हमने इस पानी को भी मेज़र कर लिया है। आप किसी भी कटोरी से, घर के किसी भी कप से आप इसका मेज़र कर सकते हैं। तो हमने इसमें डाल दिया है चार कप पानी। अब इसके साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक। जी हाँ, नमक तो डालना ही पड़ेगा ना दाल में। तो चलिए हमने इसमें डाल दिया है नमक और इसके साथ ही साथ हमें इस दाल में डालनी है थोड़ी सी गर्माइश, यानी थोड़ी सी गर्मी देनी है इस दाल को, जिससे ये बहुत ही जल्दी गलती है। तो दाल को गर्माइश देने के लिए हमने यहाँ डाला है आधा टीस्पून हींग पाउडर और आधा टीस्पून हम इसमें डालेंगे गार्लिक पाउडर। जी हाँ, ये लहसुन का पाउडर है, ये बिल्कुल ट्रूली होममेड पाउडर है। इसकी रेसिपी जल्दी ही मैं आपको दूंगी। बट अगर आपके पास ये गार्लिक पाउडर ना हो ना तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, या फिर आप थोड़े से गार्लिक को पानी के साथ पीसकर उसका पेस्ट भी इसमें डाल सकते हैं, उसके इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसमें। तो चलिए अब हम इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून बटर। आप इसमें देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट मखनी दाल है तो बटर का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो मैं इसमें बटर डाल रही हूँ। तो बटर भी हमारा इसमें डल चुका है और अब हम इसमें डालेंगे हमारा लास्ट और मेन इंग्रेडिएंट, और वो है दूध। जी हाँ, इसमें हम डालेंगे आधा कप दूध। तो दूध हमने डाल दिया। ये मखनी दाल है तो इसमें क्रीम, दूध, बटर, ये सब चीज़ें तो मैंडेटरी हैं। तो चलिए अब हमें इसे विसल दिलानी है। तो हमें इसे दो विसल दिलानी है। दो विसल दिला के हम इसे स्टीम आउट करेंगे, यानी इसको डीप्रेशराइज करेंगे। तो चलिए हमारी दाल को ऑलरेडी दो विसल आ चुकी हैं और इसके विसल आने के बाद मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया था और ये अब ऑलमोस्ट डिप्रेशराइज हो चुका है। थोड़ा बहुत जो प्रेशर इसमें बचा है उसको हम डिप्रेशराइज कर देंगे। तो चलिए हम इसे बचे हुए प्रेशर को इससे करते हैं डीप्रेशराइज और देखते हैं हमारी दाल का क्या हाल है, उसकी क्या कंसिस्टेंसी है। तो चलिए इसने अपना प्रेशर रिलीज़ कर दिया है और अब हम देखते हैं इसको खोल के कि हमारे दाल का क्या हाल है। तो देखिए खुशबू तो बहुत ही बढ़िया आ रही है। तो देखिए जैसी दाल हम चाहते थे ना, ये बिल्कुल वैसी ही है, आधी कच्ची पक्की सी। यानी ये दाल परफेक्ट तब होती है जब बिल्कुल ये जो दाने हैं ना, जो स्टार्च है, बिल्कुल अच्छे से घुल जाए। बट ये कच्ची पक्की दाल है तो अब हमें इसे काढ़ना है। तो इसके साथ ही साथ हम जो इसमें तेज़ पत्ता है ना, इस तेज़ पत्ते को और ये जो मोटी इलायची हमने इसमें डाली थी, इन दोनों को ही हम सेपरेट कर देंगे, क्योंकि इन्होंने जितना फ्लेवर छोड़ना था ना वो ऑलरेडी ये दाल में रिलीज़ कर चुके हैं। तो इसकी हमें और ज़रूरत नहीं है, यानी हमें इसको और इसमें नहीं पकाना है। तो हम इन दोनों चीज़ों को सेपरेट कर देंगे और अब इस दाल को हम शिफ्ट करेंगे हमारे एक पैन में।
भारे तले का बर्तन लीजिएगा, कोई अच्छा सा कोई कढ़ाई हो, कोई भारे तले का भगोना हो, कोई भी चलेगा, ज़रूरी नहीं है नॉन स्टिक ही हो। तो चलिए हमने इसे कर लिया है शिफ्ट और अब हम इसे कढ़ने के लिए रखेंगे फ्लेम पर। तो हम इसे मीडियम फ्लेम पर रखेंगे कढ़ने के लिए तकरीबन 20 से 25 मिनट के लिए। पहले हम 20 से 25 मिनट के लिए रखेंगे, फिर हम इसकी कंसिस्टेंसी चेक करेंगे और हम इसे वापस से इसको करने के लिए रखेंगे। हमें इसे तब तक काटना है जब तक ये जो दाल का दाना है ना वो बिल्कुल स्टार्च बिल्कुल छोड़ ना दे, बिल्कुल अच्छे से घुल ना जाए। तो हम इस पर लगा दिए हमने लिड और इसको हम 20 से 25 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर काढ़ेंगे। तो तब तक हम करते हैं अपनी ग्रेवी की तैयारी। उसके लिए हमने यहाँ ले लिए हैं दो प्याज, जिसको हमें ऐसे रफली चॉप कर लेना है क्योंकि हमें इसको ग्राइंड करना है, इसकी पेस्ट बनानी है हमें। तो चलिए हमने प्याज को कर लिया है रफली चॉप और अब हम इसे डालते हैं एक ग्राइंडर में और इसको हमें ना बिल्कुल स्मूथ, इसकी बिल्कुल Creamy सी पेस्ट बनानी है। उसकी Creamy पेस्ट बनाने के लिए हमें प्याज को डालना है एक ग्राइंडर में, उसके साथ ही साथ हमें उसमें डालना है तीन से चार टेबलस्पून पानी। अच्छे से पानी डालना है और अच्छे से ग्राइंड करना है। देखिए बिल्कुल पतली पेस्ट बनानी है हमें अच्छे से, ताकि इसका जो टेक्सचर है ना दाल में वो बिल्कुल Creamy आए, बिल्कुल भी प्याज का दरदरापन नहीं आना चाहिए। तो चलिए दाल को पकते हुए ऑलरेडी 20 मिनट हो चुके हैं। तो हम देखते हैं दाल की क्या कंसिस्टेंसी है। दाल हमारी अभी भी पक रही है, ये ऐसे ही पकती है और जब ये रेस्टोरेंट में पकती है ना तो इसे पूरी ही दाल को खुला पकाते हैं तो बहुत ही टाइम जाता है। तो चलिए हम कर लेते हैं तब तक इसकी तड़के की तैयारी। तो हम यहाँ ले रहे हैं दो टेबल स्पून ऑयल और इसमें साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून बटर। जी हाँ, बटर के साथ साथ ऑयल हम इसलिए डालते हैं ताकि हमारा जो बटर है वो बिल्कुल भी जले नहीं। अगर आप डायरेक्टली बटर डालोगे तो उसमें ज़रूर थोड़ा बटर जलना शुरू हो जाएगा। तो ऑयल में बटर मिला दिया हमने, अच्छे से हम इसे गर्म कर लेंगे और इसमें सबसे पहले हम डालेंगे लाल कश्मीरी मिर्च का पाउडर। तो हमने यहाँ डालना है एक टेबलस्पून रेड कश्मीरी मिर्च का पाउडर और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये मिर्च ऑयल में बिल्कुल जले नहीं, इसके लिए हमें इमीडिएटली इसमें डालना है एक टेबलस्पून पानी, जिससे कि हमारी जो मिर्च है वो बिल्कुल भी जले नहीं। और इसके साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून धनिया पाउडर। तो हमने यहाँ ले लिया है धनिया पाउडर और इस धनिया पाउडर को भी हम इस मिर्च के साथ साथ भून लेंगे ऑयल में। तो चलिए देखिए कितना बढ़िया सा कलर लग रहा है ना इसका। तो चलिए इसके साथ ही साथ हम अब इसमें डालेंगे अदरक लहसुन की पेस्ट। तो ये हमने लिया था सात से आठ कलियां लहसुन, थोड़ा अदरक और हरी मिर्च, जिसको हमने बारीक चॉप कर लिया है, वो हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से हम भून लेंगे जब तक कि ये अच्छे से ब्राउन ना हो जाए।
चलिए हम इसे अच्छे से भून लेते हैं। तो देखिए हमारा अदरक लहसुन बहुत ही अच्छे से पक चुका है और बहुत ही अच्छा कलर दे दिया है इसमें कश्मीरी मिर्च ने। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने प्याज की स्मूथ पेस्ट बना के रखी थी वो हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। तब तक भून लेंगे जब तक प्याज हमारे बिल्कुल ब्राउन ना हो जाए और ऑयल रिलीज़ ना कर दें। तो हमें अच्छे से प्याज को भूनते जाना है, भूनते जाना है। तो बस ऐसे ही हमें अपने प्याज को भून लेना है बहुत ही अच्छे से, जब तक ये ऑयल रिलीज़ ना कर दे और बिल्कुल गोल्डन ब्राउन सा ना हो जाए। तो देखिए प्याज को भूनते हुए ऑलरेडी तीन से चार मिनट हो चुके हैं और इसको भूनने में हमें इतना टाइम लग गया। तो देखिए प्याज ने ऑयल रिलीज़ कर दिया है। अब हम इसमें डालेंगे हमारी आधा कप टोमेटो प्यूरी। जी हाँ, हम ये टोमेटो प्यूरी इसमें डाल रहे हैं। ये टोमेटो प्यूरी जो है ये बिल्कुल होममेड है, हमने इसको घर पे ही बनाया था और इसकी रेसिपी बहुत ही बढ़िया है। अगर आपने इसकी रेसिपी को मिस कर दिया है तो हमारे चैनल पे इसकी रेसिपी ऑलरेडी है, आप इसको देख सकते हैं और इसको ज़रूर ट्राई करें। मैं इसकी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां से भी इसको देख सकते हैं। तो चलिए हमने डाल दी है टमाटो प्यूरी हमारे तड़के में और इसको हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स और इसे अच्छे से हम भून लेंगे जब तक कि हमारे जो टोमेटोज़ हैं ये अच्छे से ऑयल रिलीज़ ना कर दें। तो अब हम इसे लिड लगाकर पकाएंगे तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए, जिससे कि टमाटर को पकने में ना थोड़ा टाइम लगता है। तो मीडियम फ्लेम पर हम इसे पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए, जब तक कि बिल्कुल अच्छे से ऑयल रिलीज़ ना कर दे। तो इसके लिए हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून जितना पानी और इसे अच्छे से करेंगे मिक्स। और अब हम इस पर लगाएंगे लिड और मीडियम फ्लेम पर हम इसे रखेंगे पकने के लिए दो से तीन मिनट के लिए। तो चलिए दो से तीन मिनट ऑलरेडी हो गए हैं और देखिए टमाटर ने ऑयल रिलीज़ कर दिया है, ये बहुत अच्छे से पक गए हैं। तो बस हमें यही कंसिस्टेंसी चाहिए थी हमारी ग्रेवी की, तो ये बिल्कुल परफेक्ट है। और अब हम देखते हैं हमारी दाल की क्या पोजीशन है। तो देखिए ये काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है, बहुत अच्छे से पक गई है। काफ़ी अच्छे से इसका जो दाना है, जो दाल का दाना और राजमा का दाना है, वो स्टार्च छोड़ चुका है ऑलरेडी पानी में और इसका दाल का पानी बहुत ही गाढ़ा हो गया है। तो अब हम इसे लेंगे एक मधानी, या आप जो पोटैटो मैशर होता है उससे भी आप इसे अच्छे से मैश कर दीजिए, जिससे कि इसका जो दाना है ना वो बिल्कुल अच्छे से घुल जाए दाल में। बस हमें इसे मधानी से ऐसे ही मैश कर लेना है। और आपको पता है कि असली मखनी दाल की पहचान कैसे की जाती है? यानी एक तो हम घर पे बनाते हैं जो दाल नॉर्मल, एक वो माँ राजमा हो सकती है, बट वो मखनी दाल नहीं हो सकती, क्योंकि इसको ना पकाने के लिए बहुत कढ़ाना पड़ता है, बहुत कढ़ाना पड़ता है। और हम ना घर में जल्दी से बनाते हैं तो वो चीज़ नहीं बन पाती जो हम रेस्टोरेंट में खाते हैं, जो हम शादियों में खाते हैं, जो हलवाई वाली कंसिस्टेंसी होती है वो दाल में नहीं आती है। तो आज हम बिल्कुल वही कंसिस्टेंसी बना रहे हैं जो हमें रेस्टोरेंट में या हलवाई वाली मिलती है, शादियों में खाने को मिलती है। तो अब हमने जो तड़का बनाया था वो हम दाल में डाल देंगे और इसे कर देंगे अच्छे से मिक्स। तो चलिए हम सारा तड़का जो हमने बनाया था उसको अच्छे से पैन से निकाल लेते हैं और अपनी दाल में डालेंगे और दाल को अच्छे से करेंगे इस तड़के के साथ मिक्स।
तो चलिए हमने तड़का डाल दिया है और अब हमें इसे अच्छे से दाल में मिक्स कर लेना है। आप देखिए दाल का कलर चेंज होना शुरू हो गया ना, जैसे ही हमने ये तड़का डाला। ये जो हमने पहले देगी मिर्च को अच्छे से पकाया था ना ऑयल में, ये उसी की वजह से है। मैं कोई आर्टिफिशियल कलर दाल में यूज़ नहीं कर रही हूँ, मैं बहुत कम ही किसी आर्टिफिशियल कलर्स को यूज़ करना चाहती हूँ। तो दाल का जो कलर होता है ना, जो रेस्टोरेंट में या हलवाई जो शादियों में हम खाते हैं, वो हमेशा एक ऑरेंजिश कलर आता है। तो वो ऑरेंजिश कलर कैसे आता है, एक तो हमें दाल को वॉश बहुत अच्छे से करना है और हमें दाल को पकाना बहुत अच्छे से है, और हमें जो तड़का लगाना है उसमें देगी मिर्च का कलर बहुत ही बढ़िया आना चाहिए। इस तरह से हम दाल बनाएंगे। तो दाल की पहचान कैसे होती है, जब हम शादी में किसी में जाते हैं और दाल खाते हैं तो हम अपनी प्लेट में दाल को डाल लेते हैं, उसके लिए हमें किसी अलग बोल लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो यही होती है असली दाल की पहचान, असली मखनी दाल की पहचान। तो चलिए हमने इसमें डाला था एक टेबल स्पून पानी और इसके साथ ही साथ हमने यहाँ डाला है एक टेबल स्पून इसमें बटर का। और अब हम इसे लिड लगाकर मीडियम टू लो फ्लेम पर हम इसे पकने देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। तो देखिए 10 से 15 मिनट ऑलरेडी हो चुके हैं इसको पकते हुए। अब हम देखते हैं हमारी दाल की क्या कंसिस्टेंसी है। ये बिल्कुल परफेक्टली फाइन पक चुकी है, बिल्कुल रेडी है। तो अब हम इसके ऊपर से डाल देंगे अदरक के लच्छे। जी हाँ, अदरक के लच्छे डालने के बाद हम इसे 2 मिनट तक पकने देंगे। और अब हम करेंगे इसके ऊपर से इसको तड़का देने की तैयारी। तो हमने यहाँ रख दिया है एक तड़का पैन और इसमें हम डालेंगे half table spoon of oil. तो हम यहाँ half table spoon vegetable oil डाल रहे हैं और इसके साथ ही साथ इसमें हमें डालना है थोड़ा सा बटर। तो आधा चम्मच के करीब हम इसमें बटर डाल रहे हैं और अब हमें इसे कर लेना है गर्म। तो देखिए हमारा बटर सीजल होने लगा है। हमें बस इसे हल्का सा गर्म करना है, बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं करना है। बस बटर हमारा अच्छे से सिजल हो गया है। अब हम फ्लेम को करेंगे ऑफ और इसमें हम डालेंगे 2 टेबल स्पून कसूरी मेथी के। तो हमने यहाँ ले लिए कसूरी मेथी और इसमें हम डालेंगे 2 टेबल स्पून कसूरी मेथी। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है Dal Makhani का, इससे इसका फ्लेवर 2 गुना बढ़ जाएगा। इसके साथ ही साथ इसमें हम कलर के लिए डालेंगे थोड़ी सी देगी मिर्च। तो चलिए हम इसमें डालते हैं देगी मिर्च और इसे करते हैं हम अच्छे से मिक्स इस ऑयल में और इसको हम शिफ्ट करेंगे फटाफट से अपनी दाल में। तो चलिए हम इसे दाल में डालते हैं। तो देखिए हमारी दाल ऑलरेडी पक के बिल्कुल तैयार थी। ये बिल्कुल जितनी ये देखने में अच्छी लग रही है ना, इसका खाने में इसका टेस्ट तो अमेजिंग है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, ज़रूर बनाइएगा। ये बहुत ही बढ़िया बनती है और आपको पता लगेगा कि ये बिल्कुल Restaurant Style, जैसे आप रेस्टोरेंट में ऑर्डर करते हो ना, बिल्कुल वही फ्लेवर आपको इसे यहाँ मिलेगा। तो चलिए हमने ले ली है एक डिश और उसमें हम सर्व करते हैं अपनी दाल।
तो ये लाजवाब सी Dal Makhani हमारी बिल्कुल तैयार है। आप इसे लच्छे पराठों के साथ खाइए, नान के साथ खाइए, चपाती के साथ खाइए, राइस के साथ खाइए, ये आपकी मर्ज़ी है, जिसके साथ मर्ज़ी खाइए। बस खाइए ज़रूर, बनाइए ज़रूर और खाइए ज़रूर। चलिए हम इसे गार्निश करते हैं थोड़ी सी फ्रेश क्रीम के साथ। तो हमने यहाँ ले ली है थोड़ी सी फ्रेश क्रीम और अब हम इसे गार्निश करते हैं। तो देखिए पूरी दाल में हमने कहीं क्रीम का यूज़ नहीं किया, बट हम इसे गार्निशिंग में कैसे भूल सकते हैं। इसकी गार्निशिंग तो इस पर चार चांद लगा देती है। तो चलिए हमारी दाल बिल्कुल तैयार है। तो गाइज़ अगर आपको मेरी रेसिपी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इसे अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें और bell icon को हिट करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे मेरे नेक्स्ट वीडियो की notification आपको मिलती रहेगी।